Good morning everyone, this is Richa back to और आज की क्लास में हम कीबोर्ड की, ठीक है। आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। जो प्रीवियस लेक्चर्स में हमारे टॉपिक्स थे उसमें से हमने टॉपिक किया था, कौन कौन से टॉपिक्स किए थे हमने? हाँ, file name extension, domain name extension, input devices, output devices, फिर हमने किया था जनरेशन ऑफ Computer. और यहाँ पे जो हम करने वाले हैं, अब जो हम टॉपिक करने वाले हैं, जो स्टार्ट करेंगे इस सेशन में, उस टॉपिक का नाम है कीबोर्ड, कीबोर्ड कीज़, ठीक है। हम कीबोर्ड की कीज़, हमने जैसे चैप्टर स्टार्ट किया था, हमने जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स में कंप्यूटर्स के बारे में पढ़ा था। फर्स्ट जनरेशन Computer में कौन सा Computer था, सेकंड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स में कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ हुई थी, ईयर्स याद किए थे, टेक्नोलॉजी की थी कि कौन कौन सी टेक्नोलॉजी किस किस कंप्यूटर्स में यूज़ हुई थी, हमने ये चीज़ें की थी, ठीक है। अब जो यहाँ पे हम करने वाले हैं, जो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं, वो हम स्टार्ट करेंगे कीबोर्ड कीज़, ठीक है। कीबोर्ड कीज़ को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा चैप्टर का वही बेसिक करते हैं, उसके बाद ही स्टार्ट करते हैं। टॉपिक का नाम है कीबोर्ड कीज़, ठीक है। अब कीबोर्ड कीज़, जैसे हमने मॉनिटर आउटपुट डिवाइस है, कीबोर्ड क्या है, एक इनपुट डिवाइस है। फर्स्ट पॉइंट, हम जैसे जैसे टॉपिक पढ़ते हुए आए हैं, हम टॉपिक्स को उनसे रिलेट करते रहेंगे। अगर हम चीज़ें रिलेट करेंगे तो एग्जाम्स के लिए हमारे लिए ईजिली हम कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है, ठीक बात है। हमने हमेशा अपने घरों में या स्कूल टाइम पे कीबोर्ड देखा है, मॉनिटर देखा है, माउस देखा है, तो कीबोर्ड में, कीबोर्ड में कीज़ देखी है, ठीक है। बहुत सारी कीज़ होती हैं, ट्वेंटी सिक्स तो लेटर्स ही होते हैं उसमें, ठीक है। कुछ नेविगेशन कीज़ होती हैं, कुछ फंक्शनल कीज़ होती हैं, बहुत सारी कीज़ प्रेजेंट होती हैं, shortcut keys होती हैं। हर कीज़ का देखते हैं क्या वर्किंग है, ठीक है। हर को जो कीज़ होती हैं वो कैसे वर्क करती हैं, ये जैसे सी टी आर यूज़ करते हैं, कंट्रोल, जैसे ओल्ट की यूज़ करते हैं, ठीक है, जैसे विंडोज़ की का यूज़ करते हैं, जैसे स्पेस की का यूज़ करते हैं, एंटर का यूज़ करते हैं, बैक स्पेस का यूज़ करते हैं। तो हम देखने वाले हैं किस की का क्या वर्क है, ठीक है। हम यहाँ पे कीबोर्ड के कीज़ के बारे में पूछें, आ, करेंगे। एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, शॉर्टकट की दे देता है और पूछ लेता है कि इसकी वर्किंग क्या है, ठीक है। तो बस एग्जाम पर्सपेक्टिव से देखते हैं कीज़ कैसे वर्क करती हैं। कीबोर्ड कीज़ एक टॉपिक है हमारी बुक में, ठीक है, जो हमें पढ़ना है, जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, वही हम स्टार्ट करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक का नाम है कीबोर्ड कीज़। स्टार्ट करने स्टार्ट करते हैं। देखिए, कीबोर्ड कीज़ हमने पहले देखा है, कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है, पता है, क्योंकि यूज़र यूज़ करता है इनपुट देने के लिए। माउस क्या एक इनपुट डिवाइस है, यूज़र यूज़ करता है। तो कीबोर्ड अगर एक इनपुट डिवाइस है तो फर्स्ट पॉइंट में लिखा है a computer keyboard is a peripheral input device, ठीक है। Peripheral output device, peripheral input device, ये peripheral peripheral devices input output devices होती है। जहाँ पे ये वर्ड लिखा होता है पेरिफेरल डिवाइसेस, उसका मतलब होता है इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, लेकिन यहाँ पे मेंशन है पेरिफेरल इनपुट डिवाइसेस, ठीक है। तो हम इनपुट डिवाइसेस, मैंने पहले ही बोला है, सेशन स्टार्ट होने से पहले ही बोला है कि Computer में कीबोर्ड जो हम यूज़ करते हैं, कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइसेस है, तो सेम लिखा है कि ये एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। नेक्स्ट लिखा है जो अरेंजमेंट ऑफ बटन्स है, जैसे बटन्स लगाए गए हैं जो कीबोर्ड में, जो बटन्स अरेंज है वो एक सिस्टमेटिक वे में, एक मैकेनिकल वे में अरेंज है, प्रॉपर अरेंजमेंट है। यहाँ पे अल्फ़ाबेट्स आने हैं, यहाँ पे नमलॉक कीज़ का यूज़ होना है, यहाँ कैप्स लॉक की का यूज़ होना है, यहाँ शिफ्ट की का यूज़ होना है, तो हर चीज़ एक अरेंजमेंट है, ठीक है, बटन्स का। There are 104 buttons और keys on the standard keyboard. हमेशा याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चंस आता है कि कितनी कीज़ होती हैं, 104 कीज़ होती हैं, ठीक है। 104 कीज़ बटन्स या फिर कीज़ आप बोल सकते हैं, वो कीबोर्ड में होती है, ठीक है। अब देखिए ये याद रखना है, 104 बटन्स होते हैं या फिर 104 कीज़ होती है। यहाँ पे ये चीज़ याद रखनी है, यहाँ पे ये चीज़ याद रखनी है कि ये एक इनपुट डिवाइस है, कोई दिक्कत, जो चीज़ें थी मैंने पहले एक्सप्लेन कर दी। यहाँ पे ये वाली स्लाइड ठीक से हो गई कि कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है जिसके जो बटन्स हैं वो मैकेनिकल वे में अटैच्ड हैं, ठीक है, लगे हुए हैं वहाँ पे। उसके बाद 104 कीज़ या फिर बटन्स प्रेजेंट है कीबोर्ड में, क्लियर है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कितनी कीज़ है, तो 104 कीज़ है। नेक्स्ट आते हैं ये, ये देखिए ये कीबोर्ड है, बहुत अच्छे से लिख, बहुत अच्छे से इमेज है, हम इजीली इसको समझ सकते हैं, देख सकते हैं आराम से। जो एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक है, जो गिवन है यहाँ पे एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक, वो सब कैसी कीज़ हैं, फंक्शनल की है। कैसी कीज़ है, functional key. That is known as escape key, ठीक है, that is known as functional key. F one से एफ ट्वेल्व, एफ वन से एफ ट्वेल्व क्या है, सारी की सारी फंक्शनल की है। एस्केप की फर्स्ट स्टार्टिंग में एस्केप की होती है, ठीक है। यहाँ पे आते हैं कैप्स लॉक की। कैप्स लॉक का, कैप्स लॉक किस लिए यूज़ करते हैं, वर्ड्स को कैपिटल लिखने के लिए, लेटर्स को कैपिटल करना है तो कैप्स, कैप्स लॉक का यूज़ करना है। इसके जस्ट अपोजिट अगर हम याद करते हैं, नमलॉक की नंबर्स के लिए यूज़ होती है। सपोज इस वाले एरिया में जाना है यहाँ पे, तो यहाँ पे नमलॉक की प्रेस करेंगे, नंबर्स के लिए होती है, ठीक है। ऐसी ही बहुत सारी कीज़ हैं, ये कीज़ हो गई। यहाँ पे ये किस लिए होता है, ये यहाँ पे एंटर के लिए होता है, ये बैक स्पेस के लिए होता है, इसको बोलते हैं स्पेस बार, सबसे बड़ी की है ये यहाँ पे स्पेस बार, ठीक है। ये विंडो की है, इसको कंट्रोल की बोलते हैं, इसको ऑल्ट की बोलते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें थी। लेकिन हम अब देखो एक चीज़ और भी ध्यान रखना, जैसे यहाँ पे वन टू थ्री जो टू के ऊपर लिखे हैं, इन कीज़ को कैसे यूज़ करेंगे, शिफ्ट के साथ करते हैं, शिफ्ट प्रेस करेंगे तभी ये की प्रेस होती है, ठीक है। जो ऊपर लिखे जैसे एट द रेट, तो शिफ्ट के साथ करेंगे, ठीक है। और भी जो लिखा है यहाँ पे आ, ये चीज़ें हो गई, ठीक है। एफ वन से एफ ट्वेल्व तक फंक्शनल की हो गया, तो कीबोर्ड का बेसिक पता चल गया, सिंपल। नेक्स्ट चलते हैं, ठीक है। अब अरेंजमेंट आता है। अब हमें कीज़ का अरेंजमेंट अलग अलग तरीके से जो कीबोर्ड में प्रेजेंट है उसके वे से हमें याद करना स्टार्ट करना है, ठीक है। अब आता है alpha numeric key. These keys use the same letter, numbers, punctuation, symbols found on a traditional typewriter. पहले टाइपराइटर चलते थे, ठीक है, टाइपराइटर यूज़ करते थे, यहाँ पे क्या होता है, जैसे ए से जेड तक, वन से ज़ीरो तक, one two three four five six ऐसे यूज़ होता है। सिम्बल्स, फिर यहाँ आते हैं पंचुएशन एंड अल्फा नंबरिक कीज़, ठीक है। दीज कीज़ वो होती थी जिसमें same letter, numbers, punctuation, symbol keys, जैसे ट्रेडिशनल टाइपराइटर होता था उस तरह से यूज़ होती थी, ठीक है। ए टू जेड होता था, लेटर्स वन टू ज़ीरो नंबर्स होते थे, कुछ सिंबल रिप्रेजेंट होते थे, ये सिंबल्स हैं, at the rate, hash, percentage, dollar, ठीक है, इन चीज़ का यूज़ करते थे। अब यहाँ आते हैं मॉडिफायर की। अब ये मॉडिफायर की, की, की क्या होती है, मैंने जो बताया था स्टार्टिंग में, देखिए एस्केप, ठीक है, यहाँ पे आता है print screen, scroll lock, pause and break, यहाँ पे आता है कंट्रोल, विंडोज़, ओल्ड, यहाँ पे भी सेम यही है। तो ये सब क्या है, ये सब चीज़ें यहाँ पे क्या है, अगर हम देखते हैं स्क्रीन पे, ये सब इनको बोलते हैं मॉडिफायर की। तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि मॉडिफायर कीज़ किनको बोलते हैं, ठीक है, तो मॉडिफायर कीज़ एस्केप, ठीक है, जैसे कंट्रोल, विंडोज़, विंडोज़ ऑल्ट की, तो ये सब क्या है, मॉडिफायर कीज़ है। जैसे कि इधर वाले सेशन में स्क्रॉल लॉक, पेज ब्रेक, ये सब क्या है, मॉडिफायर की है, ठीक है, ये चीज़ें हो गई। A modifier key is a key on a computer keyboard that only use in a conjunction with another key, ठीक है। ये हमने इंग्लिश में पढ़े हैं ना कंजक्शन, पढ़ते हैं ना हम कंजक्शन के बारे में, तो जो दो सेंटेंसेस को ऐड करता है उन्हें तो कंजक्शन बोलते हैं, एंड बट इनका यूज़ करते हैं हम कंजक्शन में। ऐसे ही बोल रहा है एग्जाम में, हमेशा याद रखना मॉडिफायर कंजक्शन की तरह वर्क करेगा, ठीक है। मॉडिफायर को हम क्या बोलते हैं, कंजक्शन की तरह वर्क करेगा। मॉडिफायर अगर कंजक्शन की तरह वर्क करता है तो अगर हम कोई भी की यूज़ करते हैं, हमें उसके साथ कुछ ना कुछ यूज़ करना है। मैंने बोला कि एट द रेट, यानी कि जो ऊपर वाली की है उसको किसके साथ यूज़ कर सकते हैं, शिफ्ट के साथ, ठीक है। यहाँ पे आते हैं, जैसे कि मैंने ये बोला कि कंट्रोल की, विंडोज़ की, ओल्ड की, एस्केप की, इन सब कीज़ को हम किसी के साथ यूज़ कर सकते हैं। जैसे शिफ्ट को किसके साथ यूज़ करते हैं, जो ऊपर की कीज़ होती है उनको अगर हमें क्लिक करना है एट द रेट तो शिफ्ट के साथ करेंगे, ठीक है, तो हम ऐसे यूज़ कर सकते हैं। ये चीज़ें क्लियर हुई, ठीक है। A modifier is a key on a computer keyboard, it is only used in a conjunction with another key, shift, control, alt, Windows, escape, ये सब क्या है हमारे लिए, मॉडिफायर कीज़ है। हो गया ख़त्म ना मॉडिफायर कीज़। अभी तक हमने कीबोर्ड के बारे में पढ़ा है, उसके बारे में one zero one zero four keys होती हैं, अल्फा नंबरिक कीज़ पढ़ी हैं, फिर उसके बाद हमने मॉडिफायर की कीज़ पढ़ी है, modifier work as a conjunction, ठीक है। अब यहाँ आते हैं फंक्शनल की। अब ये फंक्शन की क्या होती है, ठीक है, फंक्शनल की पे चलते हैं। A functional key refers to one of the twelve keys present on the top. Functional key मैंने स्टार्टिंग से ही बताया था, एफ वन से एफ ट्वेल्व रिप्रेजेंट करती है फंक्शनल की। एफ वन से एफ ट्वेल्व क्या रिप्रेजेंट करती है, फंक्शनल की। अब देखिए यहाँ पे आते हैं एफ वन से एफ ट्वेल्व, एफ वन से एफ ट्वेल्व सारी क्या है, ये फंक्शनल की। तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है functional key at the top of the keyboard, escape key क्या है, मॉडिफायर की है, शिफ्ट की क्या है, ऑल्ट की क्या है, विंडो की क्या है, कंट्रोल की क्या है, सारी की सारी कंजक्शन है, मॉडिफायर कीज़ है, ठीक है, ये चीज़ें होती हैं। अब functional key refers to one of the twelve keys present on the top row of a common PC functional, the keys use to perform F one, F twelve, F thirteen, ये सब फंक्शनल की होती है। जैसे कि मैं एक, एक शॉर्टकट बता दी हूँ, हम यूज़ करते हैं, यूज़ करके आप लोग देखना, ऑल्ट प्लस एफ फोर का शट डाउन के लिए यूज़ होता है। डायरेक्ट computer या लैपटॉप वगैरह आपको शट डाउन करना है तो स्टार्ट शट डाउन पे जाने की ज़रूरत नहीं है, सीधा प्रेस करो फंक्शनल की alt plus, alt plus F four, तो आपका computer शट डाउन हो जाएगा, डायरेक्ट शट डाउन होता है यहाँ से। ये इसकी शॉर्टकट की है, ठीक है। अब आगे चलते हैं नेविगेशन की, नाम से ही पता चल रहा है नेविगेट करने के लिए, कुछ कुछ ढूंढने के लिए, नेविगेशन के लिए, ठीक है। अब नेविगेशन के लिए इंसर्ट, कोई चीज़ ऐड करनी है इंसर्ट के लिए, home, page up, page down. अगर कोई हम वो, कोई काम कर रहे हैं एम एस वर्ड पे या एक्सेल पे कुछ काम कर रहे हैं, एम एस वर्ड पे काम कर रहे हैं, पेज के ऊपर की साइड कुछ चीज़ें देखनी है, डाउन की तरफ देखनी है तो पेज अप पेज डाउन, सीधा कर्सर हमारा पेज अप पेज डाउन की तरफ चला जाएगा, ठीक है। डिलीट एंड, ठीक है, ये सब क्या है नेविगेशन। जो एरोज दिख रहे हैं, ये जो चार एरोज एग्जाम में पूछा जाता है, ये चार एरोज क्या रिप्रेजेंट करेंगे तो नेविगेशन के लिए यूज़ होता है, नेविगेट के लिए, ठीक है। ये चीज़ें ख़त्म हो गई। तो अभी हमने कीबोर्ड में क्या क्या पढ़ा है, कीबोर्ड्स में हमने अल्फ़ा न्यूमेरिक कीज़ पढ़ी हैं, मॉडिफायर्स पढ़े हैं, और उसके बाद हमने क्या पढ़ा है, नेविगेशन की। एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं, टॉपिक पे जाने से पहले एक बार फिर से रिवाइज़ कर लेते हैं, ठीक है। कैसे रिवाइज़ करते हैं देखिए, यहाँ आते हैं, हमने पढ़ा है, हमने पढ़ा है, ठीक है, यहाँ पे जाते हैं, ठीक है, हम यहाँ पे जाते हैं, हमने पढ़ा है, हमने क्या पढ़ा है, हमने पढ़ा है कीबोर्ड, देखिए स्टार्ट, हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। हमने पढ़ा है कीबोर्ड के बारे में, ठीक है। इसमें हमने टॉपिक पढ़ा है कीज़ के बारे में, ठीक है। कीज़ में हमने क्या क्या पढ़ा है, दो चीज़ें पढ़ी हैं, एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं। हमने यहाँ पे पढ़ा है कीबोर्ड के बारे में, ठीक है। कीबोर्ड के बारे में हमें पता चल गया कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं ये क्या एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। कोई दिक्कत इस चीज़ में, कुछ भी दिक्कत नहीं होगी। ये इनपुट डिवाइस है। कितनी कीज़ प्रेजेंट है कीबोर्ड में, 104, ठीक है। 104 कीज़ या फिर 104 बटन प्रेजेंट है। यहाँ पे आते हैं कीज़ में, हमने कीज़ में क्या पढ़ा है, यहाँ पे पढ़ा है हमने अल्फ़ा न्यूमेरिक की, मॉडिफायर्स पढ़े हैं, और क्या पढ़ा है, नेविगेशन की पढ़ी है, ठीक है। और हमने पढ़ा है फंक्शनल की, ठीक है। ये चारों कीज़ पढ़ी हैं। ये चारों कीज़ पढ़ते ही Computer ऑलमोस्ट ख़त्म, मतलब कीबोर्ड का हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, ठीक है, जितनी हमने कीज़ पढ़ी हैं। अब इसके बाद हमने नेविगेशन, नेविगेशन से पता चलता है कि कोई चीज़ सर्च करनी है, ढूंढनी है, नेविगेट करनी है, तो page up, page down, home, insert, ठीक है, डिलीट करना, एरोज, वो चार कीबोर्ड्स में, ये सब किसके लिए यूज़ होंगे, नेविगेशन के लिए। किस लिए यूज़ होंगे, नेविगेशन के लिए। अब आता है फंक्शनल की। फंक्शनल की यूज़ होती है एफ वन से एफ ट्वेल्व, एफ वन से एफ ट्वेल्व, सारी कीज़ फंक्शनल की है। यहाँ पे आते हैं अल्फ़ा न्यूमेरिक की, जिसमें नंबर्स, लेटर्स, सिंबल्स सब आ जाते हैं, अल्फ़ा न्यूमेरिक कीज़ बोलते हैं उन्हें, ठीक है। और एक चीज़ और ध्यान रखना, कैप्स लॉक यूज़ होती है कैपिटल लेटर्स के लिए, ठीक है, और नमलॉक की होती है नंबर्स के लिए यूज़ होती है। शिफ्ट, जब भी शिफ्ट की प्रेस करोगे तो जो, जो कीज़ के ऊपर होता है, जैसे वन, जैसे वन के ऊपर एट द रेट है, वो शिफ्ट के साथ प्रेस होगा, ठीक है। ये चीज़ें हो गई। अब यहाँ आता है मॉडिफायर। मॉडिफायर एक कंजक्शन की तरह वर्क करता है। कंजक्शन मतलब किसी चीज़ को ऐड करना होता है, जैसे कि ऑल्ट, कंट्रोल, विंडोज़ की, ये किसी कीज़ के साथ वर्क करती हैं, कंजक्शन का वर्क करती हैं। यहाँ पे आता है एस्केप की, मॉडिफायर है, ऑल्ट की, कंट्रोल की, जिसे सी टी आर एल बोलते हैं, ये सब क्या है, सब मॉडिफायर्स हैं, ठीक है। ये कीबोर्ड वाला चैप्टर था। कीबोर्ड में भी कीज़ पढ़ी हैं हमने, सारी पढ़ी हैं कीज़। ये फंक्शनल की होती है, मॉडिफायर होती है, अल्फ़ा न्यूमेरिक कीज़ होती हैं, ठीक है। इसके बाद नेविगेशन कीज़ होती हैं। इसके बाद हम कुछ शॉर्टकट्स करेंगे, मतलब जो एग्जाम में पूछी जाती है कि ये की किस लिए यूज़ होती है, किस शॉर्टकट कीज़ के लिए ये कीज़ यूज़ होती है, ठीक है। अब यहाँ आते हैं, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं।
यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे आता है शिफ्ट प्लस वन, ठीक है। अब ये शिफ्ट प्लस वन किस लिए यूज़ होता है, ठीक है। अगर सपोज़ मुझे एक्सक्लेमेटरी मार्क चाहिए होता है, ठीक है, जो कीबोर्ड में रिप्रेजेंट, ये shortcut keys है, जैसे हम टाइपिंग यूज़ करते हैं ना, जैसे अभी हमें एग्जाम्स के लिए टाइपिंग इंपॉर्टेंट हो गया, तो अभी अभी जैसे शॉर्ट हम जब टाइप कर रहे होते हैं तो हमें shortcut keys पता होनी चाहिए, तभी हमारी टाइपिंग स्पीड अच्छी होती है। तो ये कुछ कीज़ है जो हम यूज़ करते हैं और आपको ये याद करनी है, एग्जाम में पूछी जाती है। तभी हमारे एग्जाम्स में अभी टाइपिंग के लिए एग्ज़ाम होता है, टाइपिंग के अलग से टेस्ट कराते हैं at the time of interview, वो इसलिए कराते हैं कि shortcut keys हम यूज़ कर सकें, हमें पता होनी चाहिए कौन सी कीज़ किसके लिए यूज़ यूज़ होती है और एग्जाम में भी क्वेश्चन आता है। तो shift plus one exclamatory mark के लिए, शिफ्ट प्लस थ्री हैश के लिए यूज़ होता है, शिफ्ट प्लस फाइव परसेंटेज के लिए यूज़ होता है, शिफ्ट प्लस सेवन किसके लिए यूज़ करेंगे, किसके लिए यूज़ करेंगे, एंड के लिए। ये याद करने होंगे। आप एक चीज़ नोटिस करना, ये सारे नंबर्स कैसे हैं, ये सारे नंबर कैसे हैं, ऑड नंबर्स हैं। कैसे हैं सब ये, ऑड नंबर्स हैं। हम देख रहे हैं ना ये सब कैसे नंबर्स हैं, ऑड नंबर्स हैं। चलिए रिवाइज करते हैं। Shift plus one exclamatory mark के लिए होगा, शिफ्ट प्लस थ्री किस लिए यूज़ होगा, शिफ्ट प्लस थ्री हैश के लिए यूज़ होगा, शिफ्ट प्लस फाइव परसेंटेज के लिए यूज़ होगा, शिफ्ट प्लस सेवन एंड के लिए यूज़ होगा और शिफ्ट प्लस नाइन ब्रैकेट के लिए यूज़ होगा, ठीक है। अब आते हैं शिफ्ट प्लस, शिफ्ट प्लस के साथ अगर सेमी कॉलन यूज़ करते हैं तो कॉलन टाइप होता है, ठीक है। और आज करिएगा जाके, कंप्यूटर्स आप सब लोगों के पास होगा, लैपटॉप होगा, आज ये सब कीज़ यूज़ करके देखना, तभी पता चलता है। थोड़ी बहुत टाइपिंग प्रैक्टिस करोगे तो ये shortcut keys अपने आप याद हो जाती हैं, ठीक है, एग्जाम्स के लिए भी। Alt plus zero two one five ये कोड है, तो किसके लिए होता है, मल्टीप्लाई के लिए, ठीक है। Alt plus zero one one seven plus minus के लिए, alt plus zero one seven degree, degree के लिए, डिग्री यूज़ करते हैं ना, thirty five degree, forty five degree हमें डिग्री यूज़ करना होता है, तो alt plus zero one seven degree के लिए यूज़ होता है, alt plus zero one seven seven plus minus के लिए यूज़ होता है, alt plus zero two one five multiply के लिए यूज़ होता है, शिफ्ट प्लस सेमी कॉलन कॉलन्स के यूज़ होता है, शिफ्ट प्लस नाइन ब्रैकेट के लिए यूज़ होता है, शिफ्ट प्लस सेवन एंड के लिए, shift plus five shift five percentage के लिए यूज़ होता है, शिफ्ट प्लस थ्री हैश के लिए यूज़ होता है और शिफ्ट वन एक्सक्लेमेटरी मार्क के लिए यूज़ होता है, ठीक है। क्लियर हुई? ये सब shortcut keys है, पता होनी चाहिए, याद होनी चाहिए। ये याद करने का सबसे बेस्ट तरीका है कि आप टाइपिंग की प्रैक्टिस करें, क्योंकि अब हमारे एग्जाम्स में टाइपिंग ऐड हो गए एग्जाम्स के लिए कि टाइपिंग टेस्ट होगा, तो अच्छी बात है ना, तो हम इन shortcut keys का यूज़ कर सकते हैं टाइपिंग के लिए, तो हम टाइपिंग करेंगे, ये shortcut keys हमारी ऑलरेडी तैयार हो जाएंगी। इधर भी है। अब देखो यहाँ पे सारी थी ऑड नंबर्स, यहाँ पे शिफ्ट होते हैं सब इवन नंबर्स हैं, ठीक है। यहाँ पे आते हैं shift plus two at the rate, four के साथ क्या आता है, किस चीज़ का साइन होता है ये?
डॉलर का। यहाँ पे आते हैं, पावर के लिए यूज़ करना होता है, एस्ट्रिक के लिए यूज़ करना होता है। देखिए शिफ्ट प्लस नाइन तो लेफ्ट साइड तो इधर इधर वाला ब्रैकेट आएगा, ठीक है, राइट साइड वाला। और अगर इधर यूज़ करते हैं शिफ्ट प्लस जीरो तो लेफ्ट साइड वाला ब्रैकेट आएगा। शिफ्ट प्लस क्वेश्चन मार्क के लिए zero two four seven divide के लिए, लेकिन zero two one five multiply के लिए, ज़ीरो वन फाइव वन बार के लिए, ठीक है। तो ये शॉर्टकट कीज़ कोई याद कराने का कोई ट्रिक नहीं है, ठीक है। मैं आपको बोलूँ हाँ आप ऐसे याद कर लीजिए, सिर्फ प्रैक्टिस है। और आप लोगों को पता है आपके टेस्ट जब एग्ज़ाम होगा उसमें टाइपिंग टेस्ट होता है अब, तो जब टाइपिंग टेस्ट टाइपिंग टेस्ट है हमारे एग्ज़ाम में, तो क्यों ना हम ये शॉर्टकट की यूज़ करके टाइपिंग भी ये भी याद कर लें और टाइपिंग की भी प्रैक्टिस कर लें। प्रैक्टिस करोगे तो ये शॉर्टकट कीज़ फटाफट याद हो जाएंगी और एग्जाम में पूछी जाती है, क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, ठीक है, ठीक है, ये टॉपिक हमारा यहाँ ख़त्म होता है कीबोर्ड कीज़, ठीक है। बहुत ही छोटा टॉपिक था, ख़त्म भी हो गया। और अब इसके बाद इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आते हैं, तो हम इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की तरफ शिफ्ट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं, अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बात करें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अभी हम स्टार्ट करते हैं, उससे पहले एक बार चैप्टर को थोड़ा गो थ्रू हो जाना, पता तो होना चाहिए कीबोर्ड्स क्या होते हैं, कीबोर्ड्स कीज़ क्या होती हैं, कितनी कीज़ प्रेजेंट होती हैं, कितनी की यूज़ होती हैं, ठीक है। ये चीज़ें हो गई। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर यहाँ से। What do you call a key on a computer keyboard, it is use to move the pointer cursor around the screen, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, पूछ रहे हैं कि आप किस चीज़ का यूज़ करेंगे या फिर आप क्या यूज़ करेंगे कि आप to move the cursor around the screen, screen पे मूव करने के लिए, तो क्या बोलेंगे उस चीज़ को, नेविगेशन बोलेंगे, नेविगेशन की बोलेंगे, या फिर नंबरिंग की बोलेंगे, या फंक्शनल की बोलेंगे, कंट्रोल। जब भी हम एरो का यूज़ करते हैं, जो कीबोर्ड में एरोज होते हैं यूज़ करते हैं ना मूव करने के लिए, ये यहाँ पे पूछ रहा है कि what do you call a key on a computer keyboard, it is use to move the pointer. Pointer को मूव करने के लिए, इधर मूव करने के लिए, इधर जाने के लिए, वहाँ जाने के लिए किस चीज़ का यूज़ करेंगे, नेविगेशन की का। तो हम यहाँ पे करेक्ट आंसर पे जाते हैं, किसके साथ जाते हैं, नेविगेशन के साथ। तो यहाँ पे क्या है, नेविगेशन, नेविगेशन, नेविगेट करना, मूव करना, इधर उधर कर्सर को मूव कराना, तो नेविगेशन हो गया ना। नेवी, क्योंकि हमने कीबोर्ड में क्या पढ़ा है, हमने कीबोर्ड कीज़ में क्या पढ़ा है, हमने कीबोर्ड कीज़ में पढ़ा है अल्फा न्यूमरिक, नेविगेशन, ठीक है, और क्या पढ़ा है हमने, अल्फा न्यूमरिक, नेविगेशन, और क्या पढ़ा है यहाँ पे हमने, मॉडिफायर, ठीक है, और फंक्शनल की। तो ये पूछ रहा है, फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा है कौन सी की का यूज़ करोगे कि जब अपना कर्सर इधर उधर मूव करते हैं, क्या नेविगेट ही तो कर रहे हैं, मूव करना तो नेविगेट की का, ठीक है।
अब आते हैं on a computer keyboard the shift and alt key are the example of. Shift and alt key पता है शिफ्ट एंड ऑल्ट की किस लिए यूज़ होते हैं, मॉडिफायर। तो यहाँ पे मॉडिफायर की रिप्रेजेंट है, हाँ, तो modifier key is the best example for the, for the for the for the shift plus alt, ठीक है। तो ये मॉडिफायर की, मॉडिफायर मतलब एक कंजक्शन की तरह ऐड होता है कि हमें यूज़ करना होता है कंजक्शन की तरह, तो हम मॉडिफायर का यूज़ करेंगे, कोई दिक्कत इसमें, ठीक है। अब याद रखना मॉडिफायर कीज़ और कौन सी होती है, ऑल्ट, कंट्रोल, शिफ्ट, अगर एग्जाम में अब ये आ जाता है तो ये भी करना, एस्केप, ठीक है। ये होती है मॉडिफायर कीज़, ठीक है। Normally a QWERTY keyboard has a keys, कितनी कीज़ होती है, कितनी होती है हमें तो पता है ना कितनी कीज़ होती हैं, क्यू, अ, कितनी कीज़ होती हैं उसमें। अगर हम बात करें नॉर्मल कीबोर्ड्स की तो कितनी कीज़ होती हैं, 104 बटन होते हैं ना, पता है ना। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे 104 ही है, याद रखना, 100, 90, 200 पे मत जाना। तो ये पूछ रहे हैं कितनी होती है, कितनी कीबोर्ड्स होती हैं, कितनी कीज़ होती हैं, तो याद रहे 104 कीज़ होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है which of the following keyboard shortcut key is use to run spelling and a grammar check in M S Word 2010। M S Word 2010 में जो एम एस वर्ड हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड यूज़ करते थे उसमें कौन सी की का यूज़ करते थे, ठीक है, शॉर्टकट की कौन सी की का यूज़ करते थे, स्पेलिंग को चेक करने के लिए किस की का यूज़ करते थे, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन मैं पहले ही बोल देती हूँ, कुछ भी गलत ऑप्शन में नहीं जाना। फंक्शनल की का यूज़ करते थे, वो फंक्शनल की है एफ सेवन, ठीक है। किसका यूज़ करते थे हम यहाँ पे, एफ सेवन का। याद रहे, इनको एक पेपर पे लिख लीजिएगा, नोट बना लीजिएगा कि एफ सेवन का यूज़ होता है एम एस वर्ड पे। और अगर हम, मैं यूज़ करना बताऊंगी M S Word, Excel, PowerPoint, पर जब शॉर्टकट की एग्जाम में डायरेक्ट पूछी जाती है तो हमें पता होना चाहिए। जैसे मैंने अभी एक शॉर्टकट की बताई है, ऑल्ट प्लस एफ फोर किस लिए यूज़ होती है, शटडाउन के लिए। किस लिए यूज़ होती है, शटडाउन के लिए। और ये हो गया। और अगर हमने पूछा कि स्पेलिंग, ग्रामर, स्पेलिंग चेक करने के लिए कौन सी की का यूज़ करते हैं, एफ सेवन का। यहाँ पे आता है which of the following keyword save as. अच्छा, सेव एज के लिए कौन सी यूज़ होती है, तो सेव एज के लिए कौन सी यूज़ होती है, एफ ट्वेल्व। कौन सी यूज़ होती है, एफ ट्वेल्व। इसको ऐसी के ऐसे ही याद रखिएगा, सेव एज के लिए हम एफ ट्वेल्व का यूज़ करते हैं। जैसे मैंने बताया ऑल्ट प्लस एफ फोर के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, ऑल्ट प्लस एफ फोर यानी कि शट डाउन के लिए। सेव एम एस वर्ड में स्पेलिंग चेक करने के लिए एफ किसका यूज़ होता है, एफ सेवन का यूज़ होता है। फंक्शनल की है सब। और यहाँ पे आ गया सेव एज, सेव एज किस लिए यूज़ होता है, एफ ट्वेल्व, ठीक है, सेव एज। और अगर, अच्छा ठीक है, सेव एज एफ ट्वेल्व के लिए, और अगर हमें सेव करनी हो फाइल तो किसका यूज़ करेंगे, तो किसका यूज़ करेंगे, अगर कोई फाइल सेव करनी हो तो किसका यूज़ करेंगे, कंट्रोल प्लस एस, ठीक है। कोई फाइल ओपन करनी हो तो कंट्रोल प्लस ओ।
कोई न्यू फाइल खोलनी हो, कंट्रोल प्लस एन, ठीक है, कंट्रोल प्लस एन। क्लियर हुई ये चीज़? ये शॉर्टकट की एग्जाम से पूछी जाती है और धीरे धीरे मैं शॉर्टकट कीज़ बता रही हूँ जितनी जितनी याद आती हैं। M S Word, Excel, PowerPoint सबकी शॉर्टकट कीज़ है अलग अलग, लेकिन ये शॉर्टकट कीज़ ऐसी हैं ना जो यूज़ होती ही होती हैं, ठीक है। अब आते हैं how many keys are present on a standard PC keyboard. कितनी कीज़ प्रेजेंट होती हैं स्टैंडर्ड पीसी कीबोर्ड्स में, ठीक है। ये हमारे सामने क्वेश्चन है। अभी इससे पहले जो हमने क्वेश्चन किया था यहाँ पे, यहाँ जहाँ पे हमसे पूछा था, हाँ, तो हमें सीधा लिखना था 104 कीज़, ठीक है। हमने यहाँ पे 104 की मेंशन किया था। यहाँ पे पूछते हैं हाउ मैनी फंक्शनल की, तो हमें पता है फंक्शनल की कितनी होती है, एफ वन से एफ ट्वेल्व, तो कितनी कीज़ हो गई, 12 कीज़, तो यहाँ पे ट्वेल्व, 12 कीज़, ठीक है, 12 keys is the right option. अब यहाँ पे पूछ रहा है which of the following is not a modifier key, इसमें से कौन सी मॉडिफायर की नहीं है, हमसे ये क्वेश्चन पूछा है कि जो कीज़ है इनमें से कौन सी मॉडिफायर की नहीं है। तो इसमें मॉडिफायर की साफ साफ देखने से पता चल रहा है। मैंने बताया था कि ओल्ड, कंट्रोल, एस्केप, शिफ्ट ये सब क्या है, मॉडिफायर कीज़ है। विंडोज़ मॉडिफायर की है, टैब नहीं है, ठीक है, टैब कोई मॉडिफायर की नहीं है, ठीक है। अब आते हैं फंक्शनल की। Functional key dash in a Windows keyboard can perform several function and does not have an assigned Windows default. यानी कि जो फंक्शनल कीज़ होती हैं विंडोज़ कीबोर्ड में जो परफॉर्म करती हैं बहुत सारे फंक्शन में, लेकिन उसको कोई अलग से हमने कोई की रिप्रेजेंटेशन नहीं दिया, कुछ नहीं दिया, तो वो कौन सी कीज़ होती हैं, कौन सी कीज़ होती है। जैसे यहाँ पे था, हमने कितनी टोटल कीज़ बताई थी, यहाँ पे कितनी टोटल, यहाँ पे कितनी टोटल की बताई थी हमने, टैब की, फिर उसके बाद अच्छा फंक्शनल की, फंक्शनल कीज़ में हमें बताना है कि विंडोज़ में हमारे पास कितनी कीज़ प्रेजेंट होती है। हमारे सामने ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो हम कैसे बता सकते हैं कितनी कीज़ प्रेजेंट होती है? अगर हमारे पास ऑप्शन है कि कौन सी की यूज़ होती है जो उसके लिए नहीं होती, तो वो एफ एट होती है। क्या बोलेंगे उसको हम, एफ एट, ठीक है। क्या होती है हमारे लिए F eight, functional key dash in a Windows keyboard can perform several function and does not have assigned window default, that is F8. F8 का यूज, F8 का यूज़ करेंगे। कहते हैं कि बहुत सारे फंक्शन परफॉर्म कर सकते हैं लेकिन कोई विंडो असाइन विंडोज़ उसको कुछ अलग से असाइन नहीं किया गया है, लेकिन they perform many functions in Windows keyboard, तो वो की कौन सी है, डेट इज़ एफ एट, ठीक है। कौन सी की है, एफ एट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एस्केप की। क्या बोल रहा है यहाँ पे, एस्केप की in a Windows keyboard is not is not use to. कहते हैं कि जो एस्केप की है वो किस लिए यूज़ होती है, is not cancel a command, close a selected drop down list, close a dialog box, किस लिए यूज़ होती है। तो ये लिखा है रन अ सेलेक्टेड कमांड, किसी भी सेलेक्टेड कमांड को रन करने के लिए यूज़ होती है। तो हमसे पूछ रहा है ये किस लिए यूज़ होती है, ये हमारे पास ऑप्शन है। क्लोज अ डायलॉग बॉक्स नहीं है। एस्केप मतलब होता है कि बाहर आना किसी चीज़ से, किसी चीज़ को वो करना होता है। कैंसिल अ कमांड नहीं होता, close a drop down list नहीं होता, run a selected selected command, ठीक है, रन अ सेलेक्टेड कमांड किस लिए यूज़ करते हैं हम, एस्केप्स की इज़ नॉट यूज, वहाँ पे मेंशन करा है नॉट यूज। एस्केप मतलब होता है किसी से बाहर आना, निकलना। तो यहाँ पे अगर क्वेश्चन है क्लोज अ डायलॉग बॉक्स, अगर किसी चीज़, हम बहुत सारी चीज़ें यूज़ कर रहे हैं, देखो यहाँ पे नॉट मेंशन है जो कि मैंने रीड नहीं किया था, अभी देखा है। एस्केप का मतलब होता है किसी चीज़ से बाहर आना, ठीक है, बाहर निकलना। तो यहाँ पे अगर रन अ सिलेक्टेड कमांड, कोई भी एस्केप की किसी भी कमांड को रन नहीं करा सकती, कोई भी एस्केप की किसी भी कमांड को रन नहीं करा सकती, तो नहीं यूज़ होता इसका यहाँ पे, ठीक है, ये चीज़ क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। टेंथ क्वेश्चन क्या कहता है, टेंथ क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोलता है यहाँ पे कि विच की which key on a window keyboard set to full screen mode. अच्छा फुल स्क्रीन पे, ठीक है, ये तो बहुत ईजी है। अपना लैपटॉप या computer ऑन करना फुल स्क्रीन पे आने के लिए, फुल स्क्रीन पे हमें अगर चाहिए होता है सीधा एफ इलेवन प्रेस करना, क्या प्रेस करना, एफ इलेवन, ठीक है, तो चीज़ें क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रैक्टिस क्वेश्चन से जाने से पहले कुछ चीज़ें रिवाइज कर लेते हैं, एक बार सारे क्वेश्चन दोबारा देख लेते हैं क्योंकि ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी हम प्रैक्टिस क्वेश्चन पे जाएंगे। यहाँ से स्टार्ट करते हैं। What do you call, what do you call a key on a computer keyboard it is used to move the pointer cursor around on the screen. किस की का यूज़ करेंगे, दैट इज़ नेविगेशन की। किस की का यूज़ करेंगे, नेविगेशन की का। किस की का यूज़ करेंगे, नेविगेशन की का। याद करना है, याद करो, जैसे भी करना है। कर्सर को मूव कराने के लिए, कहीं भी चीज़ें मूव कराने के किसका यूज़ करते हैं हम, नेविगेशन की का। Next question on a computer keyboard shift plus alt key are the examples of shift और ऑल्ट की किसके एग्जाम्पल्स हैं, मॉडिफायर के। किसके एग्जाम्पल है, मॉडिफायर के। नेक्स्ट आते हैं कीबोर्ड हैज़, कीबोर्ड के पास कितनी कीज़ होती हैं, वन ज़ीरो फोर बटन्स होते हैं, वन हंड्रेड फोर बटन्स होते हैं, ठीक है। Fourth question, which of the following keyboard shortcut keys run to run, किसी भी स्पेलिंग को चेक करने के लिए एम एस वर्ड में, uh, किसी भी स्पेलिंग को चेक करने के लिए, ग्रामेटिकली मिस्टेक देखने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, किसका यूज़ करते हैं हम, एफ, कौन सी फंक्शन की का यूज़ करेंगे हम, एफ सेवन का, ठीक है, किसका यूज़ करेंगे हम, एफ सेवन का। यहाँ पे आते हैं नेक्स्ट पे, which of the following keyboard shortcut key open as a save as. हम सेव एज के लिए किसका यूज़ करते हैं, सेव एज का कौन सा function, F twelve, direct F twelve press करो, सेव हो जाती है हमारी फाइल, ठीक है। और सेव के लिए कंट्रोल एस, ओपन के लिए कंट्रोल ओ, एन के लिए कंट्रोल, न्यू के लिए कंट्रोल एन, ठीक है।
How many functional key are present on a standard PC? Functional key कितनी होती है, कितनी फंक्शनल की प्रेजेंट होती है? ट्वेल्व, एफ से एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक। अब यहाँ आता है which of the following is not a modifier key. सबसे पता ही है ऑल्ट प्लस शिफ्ट प्लस टैब, ये सब क्या है, मॉडिफायर की है। सब क्या है हमारे लिए, मॉडिफायर की है। हाँ मॉडिफायर की है, टैब हमारे लिए मॉडिफायर की नहीं है। Functional key in a Windows keyboard can perform several function and does not have an assigned window default, that is F8. वो कौन सी फंक्शनल की है जिसको फंक्शनल बहुत सारे सेवरल फंक्शन परफॉर्म कर सकते, लेकिन कोई ऐसा कुछ विंडोज़ वगैरह कुछ असाइन उसको नहीं है, assign does not have assign Windows by default, तो वो कौन सी की है, एफ एट। ठीक है, यहाँ आते हैं escape key in a Windows keyboard is not use to. ठीक है, मैं पहले ही बोल रही हूँ नोट ध्यान रखना, नोट लिखा है नहीं है वो ध्यान रखना, जो कि मैंने नहीं पढ़ा था लिखा है या नहीं। एस्केप का मतलब होता है एस्केप, बाहर निकलना किसी से, ठीक है, किसी भी चीज़ से, किसी भी कोई भी टैब खोला हुआ उससे बाहर आना, ठीक है। तो सब है उसके ऑप्शन, सिर्फ रन नहीं है, रन नहीं करा सकते हम एस्केप की का यूज़ करा के। Last question, which key access to full screen. Full screen पे पता है, फुल स्क्रीन पे अभी आज विन कोई भी लैपटॉप यूज़ करते हैं, Computer यूज़ कर रहे हो या फिर फ़ोन, फ़ोन में तो नहीं होगा फंक्शनल की, तो आप यूज़ करते हो तो आपको जैसे फुल स्क्रीन पे दिखना है, फुल स्क्रीन पे अपनी यूट्यूब वीडियोस देखनी है, ठीक है, तो एफ इलेवन प्रेस करना, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे क्वेश्चन खत्म होते हैं वन टू टेन। अब हम शिफ्ट होते हैं अपने प्रैक्टिस क्वेश्चन की तरफ, प्रैक्टिस क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे, ठीक है, स्टार्ट करें प्रैक्टिस क्वेश्चन। अब आते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन पे। A dash is a peripheral, peripheral input device, पता है कीबोर्ड, ठीक है, modelled after the typewriter keyboard which has arrangement of buttons और a key to act as a mechanical levers और अ इलेक्ट्रॉनिक स्विचेस। पता है कौन है टाइपराइटर के बाद इसका यूज़ करते हैं हम एज अ कीबोर्ड, तो कीबोर्ड है इसका करेक्ट आंसर, तो किस किस साइड जाएंगे हम, कीबोर्ड्स पे, ठीक है। कोई दिक्कत, क्लियर है ये चीज़, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं सेकंड पे। A dash is a button on a computer keyboard that causes all letters in a bicam-, bicameral scripts to be generated in a capital letters. मैंने तो पहले ही बोला था कैपिटल लेटर्स के लिए किसका यूज़ करेंगे, कैप्स लॉक का। कैपिटल लेटर्स लेके आना है, कैप्स लॉक ऑन करो, कैपिटल, वर्ड्स लेटर्स कैपिटल्स में आएंगे, ठीक है। तो caps lock key is the correct answer. Next चलते हैं। Dash key allow use to type capital letters and the symbol at the top of the keys, ठीक है। इसमें से क्या यूज़ होगा, कौन से capital letters and symbols at the top of the keys, ठीक है, जो कीज़ के टॉप पे होते हैं, जैसे कि वन के ऊपर एट द रेट होता है, स्टार होता है, एस्ट्रिक यूज़ होता है, डिवाइड मल्टीप्लिकेशन, ब्रैकेट्स होते हैं, तो हम किस की का यूज़ करके उसको यूज़ कर सकते हैं, दैट इज़ शिफ्ट की। शिफ्ट की का यूज़ करके हम ये चीज़ें कर सकते हैं। शिफ्ट की मैंने पहले ही बोला था, जो चीज़ किसी की के ऊपर, जैसे वन के ऊपर वन के ऊपर परसेंटेज होता है किसी के ऊपर, किसी वन के ऊपर जैसे एट द रेट है, तो हम किसका यूज़ कर सकते हैं, किस चीज़ का यूज़ कर सकते हैं हम वहाँ पे, शिफ्ट की का, ठीक है। कोई दिक्कत इस चीज़ में?
नेक्स्ट आते हैं, which of the following keys is not the modifier key. इनमें से मॉडिफायर की कौन सी नहीं है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कौन सी की नहीं है मॉडिफायर की? शिफ्ट, ऑल्ट पता है, मॉडि which of the following is not, फिर से ध्यान रखना नॉट लिखा है, मेंशन नॉट है। होम की, होम की तो एक नेविगेट की है, नेविगेशन के लिए यूज़ होती है होम की, तो किस लिए यूज़ होती है? नेविगेशन के लिए। होम की किस लिए यूज़ होती है? नेविगेशन के लिए, ठीक है। Dash key is a modified modifying the behaviour of the arrows key, ठीक है। कौन सी कीज़ यूज़ होती हैं जो बताती हैं इधर मूव होना, इधर मूव, नेविगेट करती हैं? Modifying the behaviour of the arrows keys, कौन सी कीज़ होती हैं जो मॉडिफायर कीज़ कौन सी थी जो कंजक्शन की तरह ऐड होती हैं, ठीक है, जैसे ओल्ड, शिफ्ट, ये सब थी ना मॉडिफायर कीज़, तो इनमें से कौन सी हैं, ठीक है। तो that is scroll key, scroll key का यूज़ करते हैं हम, ठीक है। स्क्रॉल की भी क्या है? मॉडिफायर की, ठीक है, ओके, ठीक है। अभी अभी इस वाले सेशन में सिर्फ फाइव ही क्वेश्चंस हैं। अभी हमने कीबोर्ड वाला चैप्टर किया है, कीबोर्ड्स में हमने क्या क्या किया है, कीबोर्ड्स में हमने कीज़ के बारे में पढ़ा है, ठीक है, अलग अलग कीज़ पढ़ी हैं, अल्फा न्यूमेरिक कीज़ पढ़ी हैं, नेविगेशन कीज़ पढ़ी हैं, मॉडिफायर कीज़ पढ़ी हैं, ठीक है, ये सब हमने कीज़ यहाँ पे पढ़ी हैं। अब इसके बाद जो हम अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, अभी तो यही कंटिन्यू रहेगा, आ, इसके थोड़े से और प्रैक्टिस क्वेश्चंस करेंगे। अभी तक हमने one to five practice question करे हैं और अभी इसके बाद फर्दर करेंगे, शायद सिक्स टू एटीन या थर्टी तक करेंगे, ठीक है। तो उससे आपको और कीज़ रिवाइज हो जाएंगी, ठीक है। Thank you for this session. आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा और प्लीज़ टाइपिंग की प्रैक्टिस करिए। जितनी ज़्यादा आप टाइपिंग की प्रैक्टिस करेंगे उतनी कीबोर्ड्स कीज़ यूज़ होंगी, उतनी ही आपको याद होंगी। तो ये चैप्टर ऑटोमेटिक उससे लिंक करता है, ठीक है। Thank you for this session.